Hello friends, आपके अपने ही चैनल thik hai में स्वागत है। रुख करते हैं सीधे शिक्षक बहाली से संबंधित अपडेट्स के बारे में। जी हाँ दोस्तों, शिक्षक बहाली का जब बात होती है तो सातवें चरण के इंतजार करने वाले अभ्यर्थियों में काफ़ी उत्सुकता देखने को मिलती है। साथ ही साथ जो एस टी टी पास अभ्यर्थी हैं उनके लिए और 7th phase की बहाली का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए काफ़ी ये बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है। तो आप सभी को बता दें कि प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों में आज के डाटा के अनुसार जो बिहार सरकार के द्वारा समीक्षा बैठक करने के बाद ये दैनिक भास्कर की जो आर्टिकल आई है उसके अनुसार प्राइमरी और सेकेंडरी में पर्याप्त शिक्षक नहीं है, तो पढ़ाई की गुणवत्ता भी जाहिर सी बात है कि बेहतरीन नहीं होगी। और कहीं ना कहीं बिहार सरकार जो अपने बजट का सबसे ज़्यादा हिस्सा शिक्षा विभाग में खर्च करती है, आप देख सकते हैं लगातार मीडियाओं के द्वारा या सोशल प्लेटफॉर्म पे लगातार शिक्षकों को संडे मंडे या बेसिक चीज़ की जानकारी नहीं है। कुछ शिक्षक गुणवत्तापूर्ण योग्यता रखते हैं लेकिन शायद पढ़ाते नहीं हैं। मैं सभी शिक्षकों को कटघरे में खड़ा नहीं कर रहा हूँ, कुछ ऐसे हैं योग्य अभ्यर्थी नहीं हैं। और दैनिक भास्कर का ये आर्टिकल प्रमाण है इस बात का कि बिहार में शिक्षा की जो गुणवत्तापूर्ण है दिन ब दिन गिरती जा रही है, क्वालिटी पूर्ण शिक्षा नहीं हो पा रही है। आपको एक बात बता दूं, इसका सबूत है सरकार और जनता दोनों इसमें भागीदारी हैं कि शिक्षा गुणवत्तापूर्ण नहीं बन रही है। क्योंकि यहाँ पे देख लीजिए, शिक्षक मनरेगा, आंगनबाड़ी और जीविका कर्मी जातीय गणना के लिए घर घर जाएंगे। जब उसी शिक्षकों से मल्टीपल काम करवाई जाएगी तो जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं जो गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की बात हो रही है उस पर तो अनुकूल नहीं प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। सामान्य प्रशासन विभाग के प्रधान सचिव ने सभी डीएम को लिखा पत्र, डिजिटल मोड में मोबाइल ऐप से होगा आंकड़ों का संग्रह और जाति आधारित गणना को लेकर बना प्रशासनिक ढांचा। आप देख सकते हैं कहीं ना कहीं मैं जब भी अपने पर्सनल टीचर शिक्षा मित्रों से मिलता हूं तो वो भी यही बात करते हैं कि हम लोगों से तमाम कामें ली जाती हैं। कहीं ना कहीं इसकी भी कोई व्यवस्था करनी चाहिए। अगर सरकार सामंजस्य नहीं बैठा पाती है गुणवत्तापूर्ण शिक्षा में या आ, अलग से कर्मचारी नहीं बहाली कर पाती है तो कुछ तो व्यवस्था हो ताकि स्कूल की शिक्षा व्यवस्था पे प्रभाव न पड़े और ये सरकार के जो निजी काम हैं वो भी हो सके जो जनहित में ही है। दोस्तों ऐसी बात नहीं है कि टीचर अभ्यर्थी योग्य नहीं मिल रहे हैं, टीचर में पढ़ाने की एबिलिटी वालों की कमी है, सारी संसाधन मौजूद है। एक ही कारण है कि टीचर शिक्षक बहाली प्रक्रिया में सरकार द्वारा काफ़ी काफ़ी विलंब की जा रही है। उपलब्ध सभी कुछ है, संसाधन भी उपलब्ध है, बहाली न होने के कारण आज योग्य अभ्यर्थी प्रतिनियुक्त नहीं है, नियुक्ति नहीं है उनकी, और योग्यताधारी रखने वाले शिक्षक अभ्यर्थी आज बेरोजगारी की दंश झेल रहे हैं। इस बात को आप इस माध्यम से जान सकते हैं कि केंद्र का निर्देश राज्य माध्यमिक स्कूलों में जरूरत के हिसाब से शिक्षक संघ संख्या तय करें। बिहार के 22% हाई स्कूलों में ही गणित और विज्ञान जैसे कोर विषय के शिक्षक हैं।
तो आप सोच सकते हैं जैसे बेसिक सब्जेक्ट के लिए शिक्षकों की कमी है, सिर्फ बाईस प्रतिशत ही हाई स्कूल में गणित और विज्ञान के शिक्षक मौजूद हैं। गणित के एक शिक्षक चार सौ बासठ, साइंस के एक शिक्षक चार सौ सैंतीस एवं सोशल साइंस के एक शिक्षक तीन सौ इकतीस बच्चों को पढ़ा रहे हैं। सोच सकते हैं कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा कहाँ से आएगी। माध्यमिक की बात करें तो माध्यमिक में सत्ताईस हज़ार नौ सौ उनसठ, एलिमेंट्री स्तर पर एक दशमलव सतासी लाख शिक्षकों के पद खाली। पिछले वीडियो में हम लोग ने देखा और जाना था कि सरकार के द्वारा और जदयू के आपके ऑफिशियल वेबसाइट पे भी एक थंबनेल पोस्ट की गई थी, जिसमें बात कही गई थी कि आने वाले सातवें चरण में एक लाख सतासी हज़ार शिक्षकों की पद की बहाली होगी, उतने पद खाली हैं। और बिहार माध्यमिक में स्तर पर सत्ताईस हज़ार नौ सौ उनसठ तथा एलिमेंट्री स्तर पर एक लाख सतासी हज़ार दो सौ नौ शिक्षकों के पद खाली हैं। हालांकि दो हज़ार इक्कीस बाईस से यह कम है। विभाग ने कहा कि प्राथमिक स्कूलों में चालीस हज़ार पाँच सौ अठारह हेड टीचर तथा माध्यमिक स्कूलों में तीन हज़ार नौ सौ उनचालीस हेड टीचर की भर्ती हो रही है। हेड टीचर की भर्ती की जो परीक्षा है उस वो होने वाली थी, लेकिन अपरिहार्य कारणों से कैंसिल हो गई। उसका भी मैं शिक्षा विभाग से जारी पत्र आपको स्क्रीन पर दिखा दूंगा। तो नए स्कूल बिल्डिंग क्लासरूम लैब बनाने की राज्य में यह स्थिति है। आप देख सकते हैं प्राइमरी स्कूल की बिल्डिंग इतनी है, प्रोसेस इतना है। बिल्डिंग की बात करें तो इन इंफ्रास्ट्रक्चर में भी कई घोटाले हुए हैं, बहुत सारे घोटाले हो रहे हैं शिक्षा विभाग में। सरकार इस पर गहन ध्यान देना चाहिए। बिहार में इक्कीस बाईस दशमलव एक प्रतिशत माध्यमिक स्कूलों में सभी कोर शिक्षक यानी गणित, साइंस और लैंग्वेज के मौजूद हैं। गणित के एक शिक्षक औसतन चार सौ बासठ बच्चों को पढ़ा रहे हैं। मैंने इस पर चर्चा भी की है। और यहाँ सरकार का एक केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय की ओर से समग्र शिक्षा के तहत वार्षिक कार्य योजना और बजट बाईस तेईस है दो हज़ार बाईस तेईस पर विचार के लिए आयोजित प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड की समीक्षा बैठक में ये तथ्य सामने आए हैं। बैठक की प्रोसेसिंग मंगलवार को जारी की गई। तो आप इसको पॉज करके पढ़ लीजिएगा। अगले खबर की ओर बढ़ें तो बारह नियोजन इकाई ने नहीं दी सूची। ये बात हो रही है मुजफ्फरपुर से खबर निकल कर आ रही है। बात हो रही है शारीरिक शिक्षक नियोजन की, जो दो हज़ार उन्नीस के साथ ही आई थी। इसमें कुल आठ हज़ार सीट थे और सभी को मालूम है लगभग साढ़े तीन हज़ार अभ्यर्थी क्वालिफाई थे। दो हज़ार कुछ एक हज़ार समथिंग कुछ अब सीटें बच जा रही थी, दो हज़ार कुछ सीटें। सत्रह तक इकाइयों को दूसरी में सूची जारी करने का आदेश था। सरकार ने फिर से इस पर रिकाउंसलिंग करवाई ताकि जो अभ्यर्थी छुटे हुए हैं वो इसमें शामिल हो जाएं। फिर भी यहाँ बारह नियोजन इकाई में सूची लिस्ट ही नहीं दी गई। यहाँ लगेंगे शिविर, उपस्थिति के आधार पर बनेगी अंतिम चयन सूची। डिटेल्स की बात करें तो शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य और निदेशक की बहाली के लिए दूसरे चरण की काउंसलिंग चौबीस जून को होनी है, लेकिन अब तक बारह नियोजन इकाई सूची नहीं दी है। जिले में चार सौ से अधिक पद शारीरिक शिक्षा के हैं। पहले चरण में महज छिहत्तर पद पर बहाली हुई थी। सभी नियोजन इकाई को सत्रह जून तक ही दूसरी मेधा सूची जारी करने का आदेश मिला था। सूची नहीं देने पर रिपोर्ट के यहाँ पे बोला जाता है कि रिपोर्ट के साथ मंगलवार को सभी बीओ तलब किए गए। दूसरे चरण की काउंसलिंग प्रखंडों में नहीं होकर जिले में होगी। डीओ अब्दुल सलाम ने इसकी जानकारी दी है। और कहाँ होगा आप देख सकते हैं, यहाँ लगेंगे शिविर। मुजफ्फरपुर से जो जुड़े हैं मुजफ्फरपुर काउंसलिंग में भाग ही ले रहे हैं फिजिकल टीचर, वो देख ले। उपस्थिति के आधार पर बनेगी अंतिम चयन सूची। अब अगले न्यूज के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा एक आवश्यक सूचना प्रेषित की गई है, जिसमें यह बताया गया है कि प्रधान शिक्षक के रिक्त पदों पर नियुक्ति हेतु दिनांक पच्चीस छः दो हज़ार बाईस को आयोजित की जाने वाली लिखित वस्तुनिष्ठ प्रतियोगिता परीक्षा अपरिहार्य कारणवश अब दिनांक अट्ठाईस सात दो हज़ार बाईस को आयोजित होगी। तो प्रशासनिक कारणों से परीक्षा की तिथि में परिवर्तन भी संभव है। सत्रह छः दो हज़ार बाईस का डेट है। संयुक्त सचिव सह परीक्षा नियंत्रक बिहार लोक सेवा आयोग पटना। कुल मिलाकर इससे निष्कर्ष यही निकल रहा है कि जो आपको प्रतियोगिता परीक्षा होने वाली थी प्रधान शिक्षक पद हेतु, वो कैंसिल होकर अट्ठाईस सात दो हज़ार बाईस को मुतमईन यानी फिक्स की गई है। ये कुछ खबर थी। अब शिक्षक भर्ती प्रक्रिया से मुखिया, प्रमुख और मेयर जैसे प्रतिनिधि बाहर होंगे, हमने आपको बताया भी था। और कल के जो सिवान जिला के शिक्षा विभाग ने एक पत्र जारी किया सिवान जिला से, उसमें 2022 आ, कहा गया था, लेकिन 2022 वो मीन्स प्रिंटेड था। उस वीडियो के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे उस पत्र के बारे में। तो वहाँ पे 2022 नहीं 2020 ही होगा, दो हज़ार नियमावली बीस ही अभी चल रही है। लेकिन हाँ, ये तो फिक्स है कि सरकार जब मेयर को, जनप्रतिनिधि को, मुखिया को जब हटा रही है, एज रिलैक्सेशन दे रही है और सेंट्रलाइज्ड बहाली प्रक्रिया की बात कर रही है, तो नियमावली 2020 में तो बहुत कुछ बदलाव होने वाली है, ये निश्चित है। तो ये कुछ खबर थी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, इसी उम्मीद के साथ कि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दिए होंगे। वीडियो के से को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपका सपोर्ट हमारा हौसला अफजाई करता है और हम वीडियो बनाने के तत्पर रहते हैं। धन्यवाद।